नमस्कार दोस्तों मैं सुरेश कुमार जान लेते हैं आज की बड़ी खबरों के साथ सोनेवा चांदी के भाव खाद्य तेल की कीमतों में भारी उच्छाल 15-20 रुपे प्रती लिटर महेंगा हुआ तेल लोगों के घरेलू बजट पर असर डाल रहा है भारत सरकार द्वारा मलेशिया से आने वाले रिफाइंड पाम ओयल पर प्रती बंद लगा दिया था इसके बाद खाद्य तेल के भाव में बड़ोत्री आई है खाद्य तेल की कीमतों में पिछले दो महीनों के दोरान तेजी आई है इस बेस तेल की कीमतों में 15-20 रुपे प्रती लिटर तक इजाफा हुआ है ऐसा माना जा रहा है कि बढ़ते दामों पर लगाम लगाने के ल 35 किलो सोना लगा है जिसकी कीमत करिब 14 करोड रुपे बताई गई है आपकी जानकारी के लिए बता दें सिरी सिद्धी विना एक टेंपल देश का सबसे धनी मंदिरों में से एक है जहां हर साल करोडों का दान आता है अगली बड़ी खबर है लगातार छटे दिन पेट्रोल वे डीजल की किमतों में भारी गिरावट आज पेट्रोल की किमत में 16 पेसे परती लिटर की कटोती हुई वे डीजल के रेट में भी 21 पेसे परती लिटर की कटोती हुई वहीं पेट्रोल वे डीजल की किमतों में लगातार पिसले 6 दिनों से गिरावट देखने को मिल रही ह लगातार पेट्रोल वे डिजल के भाव में आई गिरावट की चलते पेट्रोल अब तक 1.08 पेसे पर 30 लेटर तक सस्ता हुआ है वहीं डिजल की रेट 1.12 पेसे पर 30 लेटर तक गिरावट आई है वहीं आज इंडियन ओयल की वेबसाइट के अनुसार राजधानी दिल्ली में पेट्रोल की किमत 74 रुपे 80 पेसे है वह डिजल की किमत 68 रुपे 5 पेसे है अगली बड़ी खबर है LIC पॉलिशी धारकों को बड़ा जटकर 31 जनवरी से बंद हो रही है 23 पॉलिशी देश की सबसे बड़ी बीमा कंपनी LIC के बीमा धारकों के लिए ये बहुत खास खबर है दर असल 31 जनवरी को LIC की 23 पॉलिशी बंद होने जा रही है इन पॉलिशी को IRDAI के निर्देशों और गाइडलाइन का पालन करते हुए LIC के द्वारा इनने बंद किया जा रहा है LIC जिन पॉलिशी को बंद कर रहा है उनमें कई लोग पिरे पॉलिशी भी है इसमें LIC न्यू जीवन आनंद, जीवन उमंग, जीवन लक्षय जैसे पॉपुलर प्लान भी सामिल है अगली बड़ी खबर है जनगना 2021 को लेकर बड़ी खबर देश में पहली बार मॉबाइल एप के जरिये होगी जनगना देश की सौलमी जनगना को लेकर केंडरिय ग्रह मंत्राले की और से बड़ी जनकारी दी गई है ग्रह मंत्राले की और से कहा गया है कि 2021 की जनगना पहली ऐसी जनगना होगी जो की मिस्रत आधार पर की जाएगी लोगों से उनके बारे में जानकारी मुबाइल एप के जरिये भी ली जाएगी इस एप को रजिस्टरार जनरल ओफ इंडिया के दोरा ही तयार किया जाएगा इस एप पर लोग खुद अपने बारे में जानकारी जनगना के दोरान दे सकते हैं अगली बड़ी खबर है एरटेल ने जारी किया दमाकेदार प्लान ग्राहकोंगों होगा भारी फाइदा एरटेल अपने यूजर्स के लिए खास मोके पर कई ओफर लेकर आती है अब कमपनी 189 रुपे वाले प्लान में 2,00,000 का इंशूरेंस कवर दे रही है इसके लिए कमपनी ने भारती AXA के साथ साज़ेदारी की है वहीं हाल ही में कमपनी ने 289 रुपे वाले प्लान को पेस किया था जिसमें 4,00,000 रुपे का इंशूरेंस दिया जा रहा है वहीं कमपनी के तरब से 189 रुपे वाले प्लान में फ्री अनलिमिटेड वोईस कॉलिंग के साथ 28 दिनों के लिए 2 जिबी डाटा दिया जा रहा है वहीं आपकी जानकारी के लिए बता दे लाइफ इंशूरेंस उसी वेक्टि को मिलेगा जो 18 साल से 54 साल तक का हो सोने चांदी से जोड़ी अगली बड़ी खबर है सस्ती हुई चांदी जाने क्या है सोने के भाव वेस्विक संकेतों और रुपए में कमजोरी के कारण सोने के भाव में आज तेजी आई है दिल्ली सराफा बाजार में आज सोने का भाव 54 रुपे प्रति 10 ग्राम बढ़ गया वहीं आज चांदी की कीमतों में गिरावट आई है आज चांदी 56 रुपे प्रती किलो सस्ती हुई वहीं HDFC Securities के वरिष्ट विसलेसक तपन पर टेल ने बताया कि रुपाए में कमजोरी और वेस्विक बाजार में सोने की कीमतों में आई तेजी के कारण आज दिल्ली सराफा बाजार में सोने के भाव में तेजी देखी गई वहीं आज अंतराइश्टे बाजार में सोने का भाव 1569 डॉलर पर टियोंस पर पहुंच गया जबकि चांदी का भाव 18 डॉलर पर टियोंस पर रहा अब जान लेते हैं आज भरती बाजारों में सोने वाचान्दी के भाव क्या रहे इससे पहले रोजाना सोने वाचान्दी का भाव जानने के लिए इस चैनल को लाइक वा सक्सक्राइब करना साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लेना जिससी आपको रोजाना नोटिफिकेशन मिलता रहे वहीं अब जान लेते हैं टूडे 24 के रेट सोने के भाव आज 24 के रेट सोना 1 ग्राम का रेट 4,020 रुपए 8 ग्राम का रेट 32,160 रुपए 10 ग्राम का रेट 4,200 रुपए और 100 ग्राम का रेट 4,002,000 रुपए रहा वहीं अब जान लेते हैं टूडे 22 के रेट सोने के भाव आज 22 के रेट सोना 1 ग्राम का रेट 3920 रुपए 8 ग्राम का रेट 31,360 रुपए 10 ग्राम का रेट 49,200 रुपए 100 ग्राम का रेट 3,92,000 रुपए रहा